Aaswad Ghar Ki Rasoi se मैं आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं matar paneer. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। matar paneer बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिए हुए तीन टमाटर, चार प्याज, ये लहसुन, तीन चार हरी मिर्च और अदरक एक इंच। इन्हें हम रफली चॉप कर लेंगे। देखिए मैंने चॉप कर लिया है। तो चलिए हम थोड़ा सा इन्हें सॉफ्ट कर लेंगे। तो हम सबसे पहले एक कढ़ाई ले लेंगे, उसे गर्म कर देंगे, उसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल। तेल को गर्म होने देंगे, अपने चॉप्ड अनियन ऐड कर देंगे। इसी में हम ग्रीन चिली और लहसुन अदरक भी ऐड कर देंगे और इन्हें हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, बस ज़रा सा सॉफ्ट करना है। ये देखिए, चला लेंगे अच्छी तरह से हम। सॉफ्ट कर लेने से इसकी प्यूरी बनाने में हमें आसानी होगी और इसका थोड़ा सा कच्चापन भी ख़त्म हो जाएगा। देखिए मैं टमाटर ऐड कर दे रही हूँ। टमाटरों को भी हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, बस सॉफ्ट करना है। वैसे भी टमाटर जल्दी पक जाते हैं। हम इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड कर देंगे जिससे इनकी कुकिंग प्रोसेस और फास्ट हो जाएगी। तो देखिए मैंने नमक ऐड कर दिया है। इसे हम चला लेंगे थोड़ा सा और थोड़ी देर वेट करेंगे टमाटर सॉफ्ट होने का। तो फ्रेंड्स, न्यू ईयर आ रहा है तो आप इस न्यू ईयर ज़रूर ट्राई कीजिएगा matar paneer. और आपको एडवांस में मेरी तरफ से हैप्पी न्यू ईयर। ये देखिए हमारे टमाटर थोड़े थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं। बस हमें सॉफ्ट ही करना है, ज़्यादा हमें इसे ओवर कुकिंग नहीं करना है। चला लेंगे हम अच्छी तरह से इसे। इसे हमें चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है इस तरह से। मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दे रही हूँ, हाफ कप। मिक्स करके हम इसे ढककर दो से तीन मिनट पकने देंगे, ज़्यादा समय नहीं। देखिए अच्छी तरह पानी में उबाल आ चुका है। मैंने गैस फ्लेम ऑफ कर दी है। इसे हम निकाल लेंगे और साइड में ठंडा होने के लिए रख देंगे। देखिए मैं हमारे टमाटो भी पक चुके हैं। देखिए इसे हम बंद कर देंगे गैस को और इसे हम साइड में निकाल लेंगे, ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये देखिए मैंने इस प्लेट में निकाल दिया है और यहाँ पे मैंने ले लिया है 200 ग्राम पनीर। पनीर के हम क्यूब्स कट कर लेंगे बड़े-बड़े साइज़ में, या आपको जैसे कट करना हो। बहुत बार पैकेट वाला पनीर तो कट किया हुआ भी मिलता है, तो उसमें कुछ ऑप्शन नहीं होता कि हम ऐसे कट करें वैसे कट करें। matar paneer में थोड़े से पनीर बड़े होते हैं तो खाने का टेस्ट ही बहुत अच्छा आता है। तो हम पनीर को फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा जीरा ऐड किया है मैंने पनीर फ्राई करने के लिए। और देखिए अपने एक एक क्यूब्स को आराम से हम डालेंगे तेल में।
इन्हें हमें दोनों चारों तरफ से अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन कर लेना है। ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना, बस सेक लेना, अच्छा सा रंग आ जाना चाहिए इन पर। देखिए आराम से एक एक स्पून से हम पलट लेंगे। देखिए हल्का हल्का गोल्डन कलर आ चुका है हमारे पनीर पे। मीडियम फ्लेम पे हम ये काम करेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं, वरना हमारे पनीर की सतह बाहर से जल सकती है। हमें अपने पनीर को जलाना नहीं है। ये देखिए अच्छे से हमने अपने पनीर को फ्राई कर लिया है। आप चाहे तो इसे टोस्ट भी कर सकते हैं, अगर आप कर सकते हैं तो। देखिए हमने अपना पनीर निकाल लिया है और इसी तेल में हम अपनी ग्रेवी बना लेंगे। हमें और तेल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अब। तो देखिए हमारा मिक्सचर इस ठंडा हो चुका है, इसे मैंने फ़ाइन पेस्ट कर लिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना matar paneer बनाना। तो हमने कढ़ाई गरम करने के लिए रख दी है, उसमें डाला है मैंने एक चम्मच बेसन। फटाफट से हमें इसे भून लेना है। इसी में हम ऐड कर देंगे लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी मिर्च पाउडर और तीखी मिर्च पाउडर, दोनों मैंने ऐड की है। इसे भी फटाफट से हम चला लेंगे। ये स्टेज पे ही हम इसे डाल देंगे ताकि मसालों का अच्छा सा रंग आ जाएगा। ज़्यादा हमें नहीं पकाना, बस बेसन का कच्चापन ख़त्म करना है और अपनी प्योरी ऐड कर देंगे हम इसमें। देखिए अब अच्छे से अपनी प्यूरी को इन मसालों के साथ पका लेंगे हम। अच्छी तरह से तेल छूटने तक हमें अपना मसाला पका लेना है। और इस मसाले में आप चाहे तो धनिया जीरा पाउडर, गरम मसाला या किचन किंग मसाला या जो भी मसाला हो आपके पास वो आप ऐड कर सकते हैं। मैंने धनिया जीरा पाउडर ऐड किया है, वो मैं कैप्चर नहीं कर पाई। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अब। और ये देखिए यहाँ पे मैंने 200 ग्राम मटर ली हुई है, हम मटर ऐड कर देंगे। हमारा मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है। अब हम मटर के साथ अपने मसाले को थोड़ा सा भुनेंगे और इस तरह से हमारा मसाला भी पकेगा और हमारी मटर भी उन मसालों में पक जाएगी। तो ये देखिए वही प्लेट थी जिसमें मैंने प्यूरी निकाली थी, तो उसी प्लेट को साफ़ करने के लिए मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया था और वो प्यूरी का पानी हमने वेस्ट नहीं किया, हमने अपनी सब्ज़ी में ऐड कर दिया। तो अपनी सब्ज़ी को हम अच्छे से वो पानी मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करने से क्या होता है, हमारे मसालों के जलने का डर ख़त्म हो जाता है और वो अच्छे से कुक हो जाते हैं। ये देखिए इसे मैंने ढककर पाँच से दस मिनट पकाया स्लो फ्लेम पर और बीच-बीच में मैं चेक करती रही हूँ। अब हमारे मटर और मसाले अच्छी तरह से पक चुके हैं, तो अब मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है। 300 टू 400 एम एल तक पानी मैंने ऐड किया है। matar paneer में थोड़ी सी ग्रेवी होनी चाहिए अच्छी सी, तो matar paneer का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन बनता है। तो देखिए मैंने पानी ऐड कर दिया है। अब हम इसे ढक देंगे और एक अच्छी बॉईल आने देंगे।
ये देखिए, अभी ये थोड़ा सा बॉईल हो रहा है, पर इसमें बहुत सारा ये झाग है, ये झाग ख़त्म होने तक हमें इसे बॉईल करना है। मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है स्वाद अनुसार। इसे हम फिर से ढक देंगे और अच्छे से कुक होने देंगे। ये देखिए, अब अच्छे से ये बॉईल आ चुकी है, सारा झाग भी ख़त्म हो गया है। हम इसमें एक एक करके अपने पनीर ऐड कर देंगे। देखिए, आराम से एक एक पनीर ऐड कर देंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट में ज़रूर बताइए कैसी लगी आपको रेसिपी, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, और बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि उससे मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो देखिए, हमने पनीर भी ऐड करके दो मिनट और अपनी सब्ज़ी को स्टीम दे दिया है। हमारी सब्ज़ी एकदम परफेक्टली कुक हो चुकी है। आप इसे पूरी पराठा, लच्छे वाले पराठे किसी के साथ भी खाकर एंजॉय कर सकते हैं। इसमें मैंने डाल दिया थोड़ा सा हरा धनिया। मिक्स कर लेंगे इसे अच्छी तरह से। और आप ज़रूर ट्राई कीजिए रेसिपी। मिलते हैं नेक्स्ट।